अगर आप प्याज की खेती कर रहे हो या फिर आप लहसुन की खेती कर रहे हो, दोनों फसलों में थ्रिप्स एक ऐसी समस्या है जो कि किसान को काफ़ी ज़्यादा परेशान करता है। और आप महंगी से महंगी दवाइयों का उपयोग भी अगर कर लेते हैं तब भी ये थ्रिप्स 100 परसेंट कंट्रोल नहीं होता है। ऐसा क्यों? तो इस थ्रिप्स को आप नियंत्रण करने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं, कौन सी दवाइयों का उपयोग कर सकते हैं, जैविक तरीके से आप इस थ्रिप्स को कैसे नियंत्रण कर सकते हैं, वहीं रासायनिक तरीके से भी आप थ्रिप्स को कैसे नियंत्रण कर सकते हैं। साथ ही आप ऐसी किन बातों का ध्यान रख सकते हैं जिससे कि आपकी प्याज में थ्रिप्स का प्रकोप कम से कम हो। यही सारी बातें आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और हमारे एक सब्सक्राइबर भी हैं, उन्होंने भी अभी पिछले वीडियो पर कहा था कि हमारी प्याज की फसल में थ्रिप्स काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ रहा है, उस पर जानकारी हमें चाहिए। तो थ्रिप्स के बारे में A to Z बात करने वाले हैं। लगभग जितनी भी दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं सभी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो मैं हूं आपका दोस्त Rakeshkushwah, आप देख रहे हैं agriculture Star यूट्यूब चैनल और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ये थ्रिप्स होता क्या है। तो जो थ्रिप्स होता है ये थाइसेनेप्टेरा ग्रुप का एक छोटा सा समूह होता है जो कि आपको प्याज की फसल पर दिखाई देता है और इसको अंग्रेजी में आप थ्रिप्स बोल सकते हैं। अब इसकी पहचान करना काफ़ी आसान होता है। जब आपकी प्याज की फसल में थ्रिप्स का प्रकोप अधिक हो जाता है तब आप इसको आसानी से देख सकते हैं। जहां से नई प्याज की पत्तियां निकल रही होती है वहां पर आप प्याज को अगर खोलेंगे तो वहां पर थ्रिप्स आपको दिखाई देगा, जो कि बचपनी अवस्था में पीले रंग के दिखाई देंगे, वहीं भूरे रंग के, और जब ये वयस्क हो जाते हैं तो काले रंग के आपको प्याज पर दिखाई दे रहे होंगे। अब ये आपकी प्याज की फसल को नुकसान कैसे पहुंचाते हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। तो थ्रिप्स का प्रकोप जब ज़्यादा बढ़ जाता है ये प्याज की पत्तियों पर चिपक जाते हैं और प्याज में ही ये रहते हैं। प्याज में जो क्लोरोफिल होता है उस पर ये जीते हैं। जैसा कि आप प्याज की फसल देख रहे हैं, हमारी ये प्याज की फसल आज 40 दिन की हो चुकी है। आप हमारी प्याज की फसल में जो हरापन देख रहे हैं, जो चमक देख रहे हैं, उससे पता चलता है कि प्याज की फसल अभी स्वस्थ है, थ्रिप्स का प्रकोप भी इसमें कम है। और ज़्यादा हरापन जब होता है तो क्लोरोफिल के कारण ही प्याज में हरापन भी आपको दिखाई देता है। अब जैसा कि प्याज में हरापन के लिए क्लोरोफिल ज़रूरी है, वही थ्रिप्स को जीने के लिए भी क्लोरोफिल ज़रूरी है, क्योंकि प्याज में जो क्लोरोफिल होता है उसी पर थ्रिप्स जीते हैं। प्याज की पत्तियों को ये खुरेचते हैं, खुरेचने के बाद उसमें से जो रस निकलता है, जो क्लोरोफिल निकलता है, उसी को पी कर ये जीते हैं।
तो अगर आपकी प्याज की फसल में प्रकोप बढ़ जाता है, प्याज की पत्तियों पर स्कॉर्चिंग आ जाती है और आप आसानी से देख सकते हैं कि प्याज की पत्तियों में भूरा और भद्दा कलर हो जाता है, प्याज की पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, पौधा कमज़ोर हो जाता है। तो इस थ्रिप्स को कंट्रोल करना ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो ये आपकी प्याज की फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा देता है। अब हम कुछ ऐसी बातें जान लेते हैं जिसको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो कुछ हद तक आप प्याज में थ्रिप्स को आने से ही रोक देंगे। जैसे कि अगर आप प्याज में यूरिया का कम उपयोग करते हैं तो उससे भी प्याज में थ्रिप्स कम मात्रा में आता है। जितना ज़्यादा यूरिया का उपयोग करेंगे उतना प्याज में थ्रिप्स का प्रकोप बढ़ जाएगा। उसी के साथ साथ प्याज में सिंचाई मैनेजमेंट भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। अगर आप सिंचाई लेट करते हैं उससे भी प्याज में थ्रिप्स काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आता है। तो थ्रिप्स तो सिंचाई का आपको प्रॉपर रूप से ध्यान रखना है। जब हल्की सी दरारें आ जाए तब आपको इसमें सिंचाई करते रहना है। आपकी ज़मीन जिस हिसाब से है उस हिसाब से आप इसमें सिंचाई करते रहें। उसी के साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूरिया का आपको कम से कम उपयोग करना है, फसल को जितनी ज़रूरत है उतना ही आपको यूरिया का उपयोग करना है, वरना थ्रिप्स का प्रकोप तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। उसी के साथ साथ आपकी प्याज की स्टोरेज क्षमता भी घट जाएगी। प्याज का अगर आप भंडारण करेंगे तो वहाँ पर भी प्याज जल्दी सड़ेगी, जल्दी ख़राब होगी। तो यूरिया का उपयोग भी आपको ज़रूरत के हिसाब से करना है। इन दो बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपकी प्याज की फसल में थ्रिप्स कम से कम आएंगे। अब बात करते हैं कि अगर आपकी प्याज की फसल में थ्रिप्स आ गया तो आप उसको कंट्रोल कैसे करेंगे, और अगर आप दवाई डाल भी रहे हैं वहाँ पर भी ये अच्छे से कंट्रोल क्यों नहीं होता है। तो देखिए, प्याज में जब थ्रिप्स लगता है तो उसके लिए आपको कुछ ऐसी दवाइयों का उपयोग करना है जो कि सिस्टमेटिक तरीके से भी इंसेक्ट को मारती हो। उसी के साथ साथ ये कीट के साथ कांटेक्ट करके भी उस कीट को नियंत्रण करे। इसी इस प्रकार की दवाइयों का आपको उपयोग करना चाहिए। जैसे कि मार्केट में काफ़ी सारे insecticide अवेलेबल है। मैं आपको बता देता हूँ कि प्याज में आपको शुरुआती अवस्था में कौन से insecticide का उपयोग करना है। उसी के साथ साथ जैसे जैसे आपकी फसल बढ़ती जाएगी तो आपको कौन कौन से insecticide का उपयोग करना होगा। तो जैसे कि प्याज की फसल शुरुआती अवस्था होती है, मतलब प्याज बचपन की अवस्था में होती है, तब आपको इसमें नॉर्मल insecticide का उपयोग करना चाहिए। जैसे कि आप प्रोफिनोफास का उपयोग कर सकते हैं। प्रोफिनोफास 50% का आप उपयोग कर सकते हैं। हम यहाँ पर इमिडाक्लोप्रिड के साथ प्रोफिनोफास का कॉम्बिनेशन बनाकर स्प्रे करते हैं प्याज पर, जिससे इसकी प्याज की पत्तियाँ जिससे कि प्याज की पत्तियाँ रफ रहती है, बिल्कुल हरी भरी रहती है और शाइनी तरीके से चमकती है। तो थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए शुरुआत से ही हम प्रोफिनोफास के साथ इमिडाक्लोप्रिड का उपयोग करते हैं। प्रोफिनोफास 40 से 45 ml प्रति 15 लीटर पानी के साथ, वही 10 ml प्रति 15 लीटर पानी के साथ हम इमिडाक्लोप्रिड का भी उपयोग करते हैं।
वहीं अगर आपकी प्याज की फसल थोड़ी सी बड़ी हो जाती है तब आप चाहे तो लेमड़ा साई हेलोथ्रिन का भी उपयोग कर सकते हैं। ये मार्केट में आपको कराटे के नाम से मिल जाएगी या फिर किसी अन्य नाम से भी मिल जाएगी। तो लेमड़ा साई हेलोथ्रिन मार्केट में अलग अलग प्रतिशत में होती है, जैसे कि चार दशमलव नौ प्रतिशत में भी आपको मिल जाएगी या फिर आपको दो दशमलव पाँच प्रतिशत इसी फॉर्म में भी मिल जाएगी या फिर पाँच प्रतिशत इसी फॉर्म में भी मिल जाएगी। तो अगर आप अलग अलग प्रतिशत में ले रहे हैं तो आप दुकानदार से थोड़ा सा कंफर्म कर लें कि कौन सी दवाई कितनी डल रही है, उस हिसाब से आप डालकर स्प्रे कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैं अपना अनुभव बता देता हूं कि तो जो लेमड़ा साई हेलोथ्रिन चार दशमलव नौ प्रतिशत आती है उसको आपको 200 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से डालना होता है, आप उसको भी डाल सकते हैं। या फिर लेमड़ा साई हेलोथ्रिन दो दशमलव पाँच प्रतिशत ई सी आती है, इसको आपको 400 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से डालना होता है। या फिर आप लेमड़ा साइहेलोथ्रिन पाँच प्रतिशत ई सी का ढाई सौ एम एल प्रति प्रति एकड़ के हिसाब से भी उपयोग कर सकते हैं। तो लेमड़ा साइहेलोथ्रिन अलग अलग प्रतिशत मात्रा में आपको मार्केट में मिलती है। अगर आप कंफ्यूज हैं तो थोड़ा सा दुकानदार से एक बार फिर से कंफर्म करके आप मात्रा मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। वहीं आप चाहे तो स्पिनोसेट का भी उपयोग कर सकते हैं। स्पिनोसेट का उपयोग आपको 10 एम एल प्रति 15 लीटर पानी के साथ मिलाकर उपयोग करना है। अब बात कर लेते हैं अगले कं-, अगले केमिकल की। तो आप फिप्रोनिल का उपयोग कर सकते हैं। फिप्रोनिल पाँच प्रतिशत एस सी फॉर्म में जो आपको मिलता है उसको आपको 10 एम एल प्रति 15 लीटर पानी के साथ मिलाकर उपयोग करना है। या फिर आप चाहे तो एसीफेट सत्तर प्रतिशत का भी उपयोग कर सकते हैं। काफ़ी सारे किसान भाई एसीफेट का उपयोग करते हैं क्योंकि इसका खर्च कम आता है और ये भी काफ़ी अच्छे से थ्रिप्स को कंट्रोल कर सकता है, तो आप एसीफेट का उपयोग कर सकते हैं। या फिर आप एसीफेट 50 प्लस इमिडाक्लोप्रिड 10 प्रतिशत का भी उपयोग कर सकते हैं। ये भी आपको मार्केट के अंदर मिल जाएगी, आप इसको भी उपयोग कर सकते हैं थ्रिप्स को नियंत्रण करने के लिए। तो आपको एसीफेट पिचहत्तर प्रतिशत चार सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे लेना है और एसीफेट पचास प्रतिशत और इमिडा का जो कॉम्बिनेशन आता है उसको आपको 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग और स्प्रे करना है। या फिर आप चाहे तो दमन कंपनी का बायो 303 का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन हमने अभी तक इसका रिजल्ट प्याज पर नहीं देखा है, अन्य फसल पर देखा है लेकिन प्याज पर अभी तक इसका उपयोग नहीं किया है। तो कोशिश करेंगे कि अगले वीडियो में आपको दमन 303 का उपयोग और प्रैक्टिकल करके दिखाए कि क्या इससे थ्रिप्स कंट्रोल होता है या नहीं होता है। तो ऐसी दवाइयों की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको प्रैक्टिकल और सही जानकारी मिलती रहे।
अब बात करें अगले कंटेंट की, तो आप इसमें कार्बोसल्फान का भी उपयोग कर सकते हैं थ्रिप्स को नियंत्रण करने के लिए। कार्बोसल्फान 25 प्रतिशत ईसी आपको एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से मिलाकर स्प्रे करना है। वही अगर आप कॉम्बिनेशन वाली दवाइयाँ उपयोग करना चाहते हैं, अगर आपकी प्याज में थ्रिप्स का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ ही गया है, वैसे में आप कॉम्बिनेशन का भी उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया एसीपेट के साथ इमिडा का कॉम्बिनेशन, या फिर आप फिप्रोनिल 40 प्रतिशत के साथ इमिडा 40 प्रतिशत, जो कि आपको घड़ा कंपनी के पुलिस के अंदर मिल जाता है, आप उसका भी उपयोग थ्रिप्स को नियंत्रण करने के लिए कर सकते हैं।
तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं, आपकी प्याज में थ्रिप्स का प्रकोप कितना है उस हिसाब से आप दवाई का उपयोग करें और हर स्प्रे में आपको बदल बदल कर कंटेंट का, केमिकल का उपयोग करना है ताकि आप अच्छे से थ्रिप्स पर कंट्रोल पा सके। वहीं जाकर आप डेलीगेट का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ी सी महंगी होती है, इसलिए इसका उपयोग किसान भाई प्याज में नहीं करते हैं। लेकिन ज़्यादा मात्रा में थ्रिप्स है तो आप डेलीगेट का भी उपयोग कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि थ्रिप्स का प्रकोप ज़्यादा बढ़ जाता है और आप किसी भी महंगी दवाई का उपयोग करते हैं तो वो आसानी से जाते क्यों नहीं है। तो देखिए, थ्रिप्स का प्रकोप जब बढ़ जाता है, आप एक स्प्रे लेते हैं, उसके बाद भी थ्रिप्स पर आपको कंट्रोल नहीं मिलता है, आपको कंटिन्यू दो स्प्रे लेना होते हैं। आठ दिन के अंतराल से आप केमिकल बदल कर दो स्प्रे अगर ले लेते हैं तब आपकी प्याज की फसल में थ्रिप्स को आप काफ़ी आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। तो प्याज में थ्रिप्स को नियंत्रण करने के लिए जैविक तरीके की अगर हम बात करें तो इसके लिए आपको बवेरिया बेसियाना का उपयोग करना होगा। बवेरिया बेसियाना 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप 200 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर सकते हैं। और बवेरिया बेसियाना का अगर आप स्प्रे कर रहे हैं तो आपको एक बात का ये भी ध्यान रखना है कि जब ठंडा टाइम हो तब आपको स्प्रे लेना है। आप चाहे रासायनिक दवाई का उपयोग कर रहे हैं, चाहे आप जैविक दवाई का उपयोग कर रहे हैं, आपको तीन बजे के बाद स्प्रे लेना है। ठंडे टाइम में स्प्रे लेंगे तो रिजल्ट अच्छा आएगा। और भी रिजल्ट को बढ़ाने के लिए आप इसके अंदर किसी भी कंपनी का स्टिकर एजेंट उपयोग कर सकते हैं। तो लगभग सारी जानकारी हमने आपको प्याज में थ्रिप्स नियंत्रण के बारे में दे दी है। आपको यह वीडियो कैसा लगा? और काफ़ी सारे किसान भाई हमारे वीडियो देखते हैं, लेकिन हमारे वीडियो पर लाइक्स काफ़ी ज़्यादा कम आते हैं। तो आपको लाइक्स करने में क्या परेशानी है वो भी हमें बताइए, और उसी के साथ साथ आपको हमारा कंटेंट या फिर हमारी जानकारी सही लगती भी है या नहीं लगती है ये भी आप हमें बताइए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।